Hello guys, welcome back to my channel blog with farm. आज बताने वाला हूँ ये कैल्शियम की जो दवा है वो आप लोगों को कब पिलाना है, क्यों पिलाना है और इस कैल्शियम को पोल्ट्रियों को पिलाने से क्या फ़ायदा होगा पोल्ट्रियों को। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप लोग मेरे वीडियो को देखने के लिए आए तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना, नहीं तो हमारा चैनल जो है वो डाउन पे चला जाएगा। फुल वीडियो देखना, थोड़ा सा भी स्किप मत करना, ठीक है। और अगर आप लोग मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हो तो वीडियो देखने के बाद वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कर देना और साथ में एक लाइक भी कर देना।
कैल्शियम की दवा पिलाने से आपका पोल्ट्री का जो वेट है वो भी आएगा ज़्यादा और जो आपका पोल्ट्री लंगड़ा हो जाता है वो भी नहीं होगा। तो बताऊंगा कैसे क्या होता है, ठीक है। तो वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना, फुल वीडियो देखना। पहली बात तो ये है कि चौदह पंद्रह दिन के बाद पोल्ट्री का जो बच्चा है वो लंगड़ा होने लगता है, देख सकते हो यहाँ पर। और हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट लोग क्या करते हैं, कैल्शियम की जो दवा है उसको अवॉइड करते हैं, वो दवा नहीं पिलाते और उनका पोल्ट्री फार्म के अंदर लंगड़ा बच्चा जो है वो पैदा हो जाता है उसके बाद। और वो लंगड़ा बच्चा अगर आ, खाना वाना नहीं खाएगा तो उसका वज़न भी कम आएगा। और जो लंगड़ा पोल्ट्रियाँ होते हैं वो कस्टमर लेना भी नहीं चाहते हैं और कोई ख़रीद कर भी नहीं ले जा सकता क्योंकि वो लंगड़ा होता है और उसका वज़न कम आएगा क्योंकि उसने खाना पानी उस, उस तरह के ठीक से नहीं खाया होगा। तो पहले बता दो आप लोग कैल्शियम की दवा पिलाओगे तो पोल्ट्री का बच्चा क्यों लंगड़ा नहीं होगा और आपका जो पोल्ट्री का वेट भी ज़्यादा आएगा, ठीक है। तो पोल्ट्री का बच्चा लंगड़ा तभी होता है जब उसका पैर का जो कैल्शियम है वो ख़त्म हो जाता है, यानी कम हो जाता है, तभी पोल्ट्री जो चल नहीं पाता वो लंगड़ा हो जाता है। कैल्शियम की दवा आप लोग पोल्ट्रियों को चौदह पंद्रह दिन की पहले ही आप लोग तीन दिन खिला देना पोल्ट्रियों को। और आपके पोल्ट्री फार्म में जितने भी पोल्ट्री के अंदर पैरों के अंदर कैल्शियम कम है वो फिर से आ जाएगा और आपका पोल्ट्री जो है वो लंगड़ा होने से बच जाएगा और आपका प्रॉफिट भी हो जाएगा क्योंकि आपका पोल्ट्री अब लंगड़ा नहीं होने वाला है। और कैल्शियम की दवा पिलाने से आपका पोल्ट्री का वज़न कैसे बढ़ेगा मैं आप सबको डिटेल में समझा देता हूँ। पोल्ट्रियों को कैल्शियम की दवा जब पिलाओगे जो उसके बाद क्या होगा, उसका जो पोल्ट्री का हड्डी होता है वो सख्त होगा और उसका वज़न भी ज़्यादा होगा। तो अल्टीमेटली देखा जाए तो आपका पोल्ट्री का चिकन का जब वज़न किया जाएगा तो हड्डी का भी वज़न एक साथ पड़ता है, तो आपका हड्डी का भी पैसा मिलता है, ठीक है। और हड्डियों में जो चिकन होता है पोल्ट्री का वो ज़्यादा पकड़ में आता है, ठीक है। और अल्टीमेटली आपका वज़न भी ज़्यादा होगा पोल्ट्री का, तब आपका प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा। एक कैल्शियम की दवा पिलाने से जो जो कैल्शियम की दवा नहीं पिलाते उनको मैं रिकमेंड करूंगा कि आप लोग कैल्शियम की दवा पिलाएं ताकि आपकी पोल्ट्री अब लंगड़ा ना हो और आपका लॉस ना हो जाए। वो लंगड़ा पोल्ट्री कोई ख़रीदेगा भी नहीं तो आपका लॉस अल्टीमेटली होएगा ही। और जो पोल्ट्री का वज़न बढ़ाने में भी ये जो कैल्शियम वो मदद करता है, जैसे कि हड्डी सख्त होगा और थोड़ा बड़ा होगा और उसमें चिकन जो है वो ज़्यादा पकड़ में आएगा।
तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोगों को वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो एक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और अभी तक आप लोग मेरे वीडियो को देख रहे हो तो लाइक ज़रूर कर देना।